Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number five, find four rational numbers between three by seven and five by seven. तो यहाँ पर हम यूज करेंगे method two means LCM method और सॉल्व करेंगे। तो एलसीएम मेथड में क्या करते हैं, पहले इन दो नंबर्स को लिख लेते हैं। तो यहाँ लिख लेते हैं we have three upon seven, three upon seven and five upon seven, और चेक करते हैं कि दोनों का डिनोमिनेटर जो है इक्वल है कि नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप कि सेवन और यहाँ भी सेवन है, तो दोनों के डिनोमिनेटर्स इक्वल हैं। तो अब क्या करना होता है कि देखना होता है कि न्यूमरेटर के जो बीच में कोई इंटीजर है क्या। तो न्यूमरेटर यहाँ पर थ्री है और यहाँ पे फाइव है, तो इसके बीच में एक इंटीजर है, वो क्या है, फोर है। और फोर को यदि सेवन से डिवाइड करेंगे, जो कि सेवन क्या है, इन दोनों का जो कॉमन डिनोमिनेटर है उसी से डिवाइड कर देंगे इस फोर में, तो मिलेगा हमें फोर बाई सेवन, और फोर बाई सेवन ही एक रेशनल नंबर है थ्री बाई सेवन और फाइव बाई सेवन के बीच में। लेकिन एक तो निकालना नहीं है, हमें निकालना है कितना, फोर निकालना है। तो यदि एक निकल जाएगा, इसका मतलब कि टू से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर इन दोनों में, टू से क्यों मल्टीप्लाई करेंगे, एक्चुअली हमें क्या करना पड़ेगा कि फोर तो मिल गया यहाँ पर, फोर बाई सेवन एक तो मिल गया, लेकिन एक निकालना नहीं है, हमें चार निकालना है। इसलिए क्या करेंगे कि हमें न्यूमरेटर में जो यहाँ पर डिफरेंस है उसको बढ़ाना पड़ेगा। मतलब कि थ्री और फाइव में जो डिफरेंस है वो टू का आ रहा, आ रहा है, तो एक मिल रहा है। अब हमें इसका डिफरेंस बढ़ा करके ऐसा कर लेना है जिससे कि हमें थ्री और फाइव के बीच में ऐसा ऐसा मतलब डिफरेंस आ जाए कि थ्री और फाइव के बीच में मतलब लगभग चार इंटीजर्स मिल जाए, तभी जाकर के हमें फोर rational numbers मिल सकते हैं। ओके, तो हमें क्या करना होगा, अब हम यहाँ पर चेक करेंगे कि टू से मल्टीप्लाई करने पर क्या हो रहा है। तो यहाँ पर आप चेक यदि करोगे, देखिए हम लोग यहाँ पर चेक कर रहे हैं, अभी सॉल्व नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो टू से यदि मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या मिलता है, देखिए two by seven into seven by seven into two, यहाँ भी करेंगे वही बात, five into two upon seven into two, क्या मिल जाएगा यहाँ पर, यहाँ मिलेगा सिक्स अपान फोर्टीन और यहाँ मिलेगा टेन अपान फोर्टीन। आप देख सकते हैं कि सिक्स और टेन के बीच में तीन इंटीजर्स आएंगे, मतलब सिक्स के बाद सेवन आता है, फिर एट आता है, फिर नाइन आता है और उसके बाद से टेन आ जाता है। तो सेवन अपान फोर्टीन ले सकते हैं और एट अपान फोर्टीन हो जाएगा और नाइन अपान फोर्टीन हो जाएगा। मतलब ये तीन हमें मिल गया है rational numbers, लेकिन हमें निकालना है फोर। इसका मतलब कि टू से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे बल्कि करेंगे थ्री से। थ्री से यदि मल्टीप्लाई करेंगे दोनों में तो हमें इनका डिफरेंस जो है ऐसा मिल जाएगा जिसमें कि चार इंटीजर्स मिल सकते हैं और हमें फोर rational नंबर मिल जाएंगे रिक्वायर्ड। तो हम करेंगे मल्टीप्लाई थ्री से। तो ऐसे ही आप थोड़ा सा चेक कर लेंगे शुरू में ना, तो आपको एकदम एग्जैक्ट आंसर मिल जाएगा। Okay, so we will multiply by three in both. तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं तो three into three upon seven into three और यहाँ मिल जाएगा आपको five into three upon seven into three. तो यहाँ मिल जाएगा आपको, it implies यहाँ पे सेवन इंटू थ्री मतलब कि twenty one upon sorry nine upon three three जा नाइन अपान सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन एंड यहाँ मिल जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन अपान सेवन थ्री ट्वेंटी वन। देखिए डिनोमिनेटर तो इक्वल है, हमेशा डिनोमिनेटर इक्वल रहेगा क्योंकि पहले से इक्वल है तो किसी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो इक्वल रहेगा ही रहेगा। लेकिन न्यूमरेटर में देखिए यहाँ पर डिफरेंस बढ़ चुका है, तो नाइन यहाँ पे आ गया है, यहाँ हो गया फिफ्टीन। और एक और बात हो गई है, यहाँ पे नाइन अपान जो ट्वेंटी वन आया है ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है थ्री अपान सेवन का, और फिफ्टीन अपान ट्वेंटी वन जो है वो फाइव अपान सेवन का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है। तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जो होते हैं वो एकदम एग्जैक्टली इक्वल ही होते हैं, बस यहाँ पर कॉमन फैक्टर कैंसिल आउट करना होता है, वो बराबर हो जाता है इसके ही। तो अब इन दोनों के बीच में जो नंबर ऑफ rational numbers निकालना है फोर, तो बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा। बस हमें देखना है कि नाइन अपान ट्वेंटी वन से बड़ा कौन सा रेशनल नंबर होगा, तो इससे बड़ा जो रेशनल नंबर होगा वो होगा नाइन के बाद क्या आता है, टेन आता है, तो टेन अपान ट्वेंटी वन। अब टेन अपान ट्वेंटी वन से बड़ा कौन सा होगा, तो इलेवन अपान ट्वेंटी वन। फिर इलेवन अपान ट्वेंटी वन से बड़ा कौन सा होगा, twelve upon sorry twelve upon twenty one. उसके बाद इससे बड़ा कौन सा होगा, तो ten upon twenty one, eleven twenty one, twelve upon twenty one, फिर थर्टीन अपान ट्वेंटी वन हो जाएगा। तो अब देख सकते हैं कि यहाँ पर चार आसानी से निकल गया बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पर मतलब हमें निकालना था एक्चुअली फोर, फोर निकालना है, तो हमने निकाल लिया फोर, लेकिन हम यहाँ पर एग्जैक्ट नहीं निकाल पाए हैं। तो आप मतलब कि आंसर में लिख सकते हैं बिल्कुल ten upon twenty one, eleven upon twenty one और twenty twelve upon twenty one, thirteen upon twenty one, ठीक है। और फोर्टीन अपान ट्वेंटी वन भी आएगा, तो फोर्टीन अपान ट्वेंटी वन खैर छोड़ देते हैं क्योंकि हमें निकालना है चार ही, तो हमें यही आंसर हो जाएंगे, ठीक है। तो इसमें से कुछ यदि कैंसिल आउट करने लायक रहेगा तो उसको कैंसिल आउट कर सकते हैं, या फिर यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हम इसको फिर से लिख सकते हैं और हमें मिलेगा यहाँ पर इलेवन अपान ट्वेंटी वन में कोई डिफरेंस नहीं है, ये ट्वेल्व अपान ट्वेंटी वन, जो ट्वेल्व अपान ट्वेंटी वन है इसमें थ्री कैंसिल आउट हो सकता है, तो हम कैंसिल आउट कर लेते हैं एक्चुअली, ठीक है। नहीं तो हमारे यही चारों क्या हो जाएंगे, आंसर भी हो सकते हैं, लेकिन सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना सही रहता है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर लिख लेते हैं, so four rational numbers between three upon seven and five upon seven are हो जाएगा आपका टेन अपान ट्वेंटी वन पहला, दूसरा हो जाएगा eleven upon twenty one and the third one is twelve upon twenty one. तो ट्वेल्व अपान ट्वेंटी वन को हम थ्री से कैंसिल आउट कर लेते हैं, थ्री सेवन twenty one and three four twelve, four upon seven इसको लिख लेंगे, फोर अपान सेवन, और यहाँ पे हो जाएगा थर्टीन अपान twenty one. तो these four are the required rational numbers between these two numbers. तो यहाँ पर देखिए हमने निकाला इस तरीके से। यदि आप चाहते तो यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई कर लेते दोनों में, तो मतलब कि और ज़्यादा निकल जाते। हमें फोर ही निकालना था तो हम फोर से मल्टीप्लाई करके भी निकाल सकते हैं एक्चुअली। यदि फोर से मल्टीप्लाई करते तो क्या मिलता सोचिए, तो फोर से मल्टीप्लाई करते तो मिलता थ्री फोर या ट्वेल्व, ट्वेल्व अपान थ्री फोर सेवन जा ट्वेंटी एट मिल जाता। उसके बाद से यहाँ मिलता फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी अपान और फाइव सेवन जा थर्टी, सॉरी सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। ओके, तो यहाँ पर देखिए ट्वेल्व और ट्वेंटी के बीच में कितना मिल जाता है, थर्टीन, थर्टीन मिल जाता, थर्टीन मिल जाता, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन और नाइनटीन, मतलब कि one two three four five six seven, seven मिल जाते हैं यहाँ पर। तो खैर सेवन में से कोई भी चार जो है आप चूज कर लेते तब भी आंसर हो जाता, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है ना कि थ्री बाई सेवन और फाइव बाई सेवन के बीच में infinite number of rational numbers हैं, तो उसमें से आप यहाँ पर बहुत सारे तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये एक तरीका है जो कि आप आसानी से यहाँ पे निकाल सकते हैं। Thank you so much for watching, bye.